Namaskar doston. दोस्तों, आज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का न्यू एपिसोड है और ये एपिसोड मैं बहुत दिनों बाद अपलोड कर रहा हूँ और आज का जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था। काफ़ी सारे लोग ये क्वेश्चन पूछते रहते हैं। आज अजय सिंह जी ने ये क्वेश्चन पूछा है और मोहम्मद साहब ने भी ये क्वेश्चन पूछा है। बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं और क्वेश्चन ये होता है कि क्या homeopathic medicine सस्ती होती है या महंगी पड़ती है, महंगी होती है? तो आज हम इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। तो मैं Drkirti vikram, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं एक आपको एग्जाम्पल देता हूँ अपने क्लिनिक का कि अगर मैं एक प्रिस्क्रिप्शन देता हूँ, मान लीजिए आईबीएस का प्रिस्क्रिप्शन करता हूँ और आईबीएस के पेशेंट को दवाई प्रिस्क्राइब करता हूँ, दवाई देता हूँ, तो मैं मेडिसिन देता हूँ नक्स वोमिका थर्टी दो बूंद शाम को। उसके साथ मैं उन्हें हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर देता हूँ जो कि काफ़ी महंगी होती है। हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर दस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार देता हूँ। साथ ही साथ मैं उन्हें एक जर्मन homeopathic medicine देता हूँ जो कि काफ़ी महंगी है और वो है डॉक्टर रेकवेग की आर फाइव, और वो देता हूँ मैं दस बूंद आधे कप पानी में दिन में दो बार लेने को। और साथ ही साथ मैं उन्हें podophyllum thirty C H potency में दो बूंद सुबह सुबह पीने के लिए बोलता हूँ। ये सभी मेडिसिन मैं उन्हें तीस एम एल की फाइल में देता हूँ। अलग-अलग एग्जाम्पल दूंगा तो आपको अच्छे समझ में आएगा कि homeopathic medicine कितनी सस्ती है और कितनी महंगी है। मैं खुद बोलूँगा तो आप समझ नहीं पाएंगे, तो एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। देखिए, नक्स वोमिका थर्टी अगर आप एस बी एल की लेते हैं तो वो आपको पड़ेगी अप्रॉक्स सौ रुपये की, सौ रुपये मोटा मोटा मान के चलिए। और साथ ही साथ अगर आप पोडोफाइलम थर्टी भी लेते हैं थर्टी एम एल में तो वो आपको पड़ती है लगभग सौ रुपये की। साथ ही साथ आर फाइव लेते हैं तो वो आपकी एम आर पी है ढाई सौ रुपये की, तो ये कितने हो गए साढ़े चार सौ रुपये। और हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर अगर आप एस बी एल की लेते हैं थर्टी एम एल तो वो अप्रॉक्स आपको पड़ती है साढ़े तीन सौ, अप्रॉक्स ऐसे ही पड़ती है साढ़े तीन सौ चार सौ, मुझे एग्जैक्ट एम आर पी पता नहीं है। तो साढ़े तीन सौ चार सौ और साथ में आप चार सौ ये तो आप मिला लीजिए और मिलाने के बाद आपको आठ सौ रुपये देने होंगे थर्टी एम एल पैक फाइल के, मतलब पैक्ड अगर आप एस बी एल की लेते हैं। और डब्ल्यू एस आई और एस बी एल में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, तो आपको लगभग आठ सौ रुपये देने होंगे। और ये जो मेडिसिन है नक्स वोमिका और पोडोफाइलम अप्रॉक्स तीन से चार महीने चलेगी, हाइड्रोस्टिस एक महीने चलेगी और आर फाइव आपकी पंद्रह से बीस दिन चलेगी। तो आर फाइव आपको दो लेनी पड़ेगी, नक्स वोमिका तीन से चार में एक बार लेनी पड़ेगी। तो मान लीजिए उतना ही है कि आठ सौ रुपये आपके महीने में जाते हैं आईबीएस की कंडीशन में अगर आपको मैं मेडिसिन देता हूँ। अब यही मेडिसिन अगर मैं आपको पैक नहीं देता हूँ, खाली में खुले में देता हूँ और थोड़ी सी जो है न्यू लाइफ कंपनी की मदर टिंचर हाइड्रोस्टिस दे देता हूँ और साथ में एस बी एल की ही खुले में मदर टिंचर्स और डाइल्यूशंस जो आते हैं वो दे देता हूँ। तो जो हमारे पास 450 ml की जो पैक आती है वो काफ़ी सस्ती होती है, बड़ी जितनी सीसी लेंगे उतनी सस्ती होगी, तो वो काफ़ी सस्ती होती है। ऐसे में हम क्या करते हैं कि 15 ml मतलब हाफ ओंस में डाइल्यूशन दे देते हैं और हाफ ओंस डाइल्यूशन का मैं चार्ज खुद करता हूँ फिफ्टी रुपीज़। तो नक्स वोमिका पचास रुपये की, साथ ही साथ पोडोफाइलम पचास रुपये की, तो ये हो गई सौ रुपये। और हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर अगर आप एस बी एल की लेंगे तो काफ़ी महंगी पड़ेगी, लेकिन अगर आप न्यू लाइफ कंपनी की लेंगे, जो कि मैं काफ़ी बार प्रेफर करता हूँ और मैं आ, किसी का <laughs> ऐड वैड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ठीक ठाक कंपनी है और रिजल्ट्स अच्छे हैं उसके और मैं काफ़ी बार दे चुका हूँ। तो हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर अगर मैं थर्टी एम एल में देता हूँ तो वो आपको डेढ़ सौ रुपये की पड़ती है और आर फाइव तो उसके चार्ज वही रहेंगे। तो आपको क्या हो गया कि ये काफ़ी सस्ती पड़ गई, मतलब आप पंद्रह पंद्रह एम एल मतलब पचास रुपये, सौ रुपये और डेढ़ सौ रुपये मतलब ढाई सौ रुपये और ढाई ढाई सौ पाँच सौ रुपये। तो पाँच सौ रुपये आप कम से कम, और पाँच सौ रुपये में भी एक महीने चलेगी <laughs> और साथ ही साथ जो है वो आठ सौ रुपये में भी एक महीने चलेगी। तो थोड़ा सा अगर आप क्वालिटी क्वालिटी नहीं बोल सकता क्योंकि एस बी एल तो रहती है और न्यू लाइफ मेरे हिसाब से मदर टिंचर अच्छा बनाती है, तो न्यू लाइफ बहुत ही आ, अच्छे कुछ मदर टिंचर्स छोड़ के हाइड्रोस्टिस तो अच्छा बनाती है, तो हाइड्रोस्टिस आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो आप थोड़ा सा सस्ते में भी पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं मेडिसिन। ये तो हो गया काफ़ी महंगा, जहाँ पर हाइड्रोस्टिस मदर टिंचर काफ़ी महंगी है, आर फाइव भी काफ़ी महंगी है, लेकिन बहुत सारा ऐसा ट्रीटमेंट होते हैं जहाँ पर उतनी महंगी मेडिसिन नहीं होती। जैसे कि मान लीजिए कि किसी को मैं स्पॉन्डिलाइटिस के लिए कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ और स्पॉन्डिलाइटिस के लिए सिर्फ आर्निका, रूटा और कोनियम मैकुलेटम प्रिस्क्राइब करता हूँ 200 सी एच पोटेंसी में। आर्निका 200 दो बूंद सुबह शाम, कोनियम मैकुलेटम 200 दो बूंद सुबह शाम और रूटा 200 दो बूंद सुबह शाम। अगर आप एस बी एल की थर्टी एम एल की फ़ाइल भी लेते हैं तो तीस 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 एम एल लेंगे, सौ सौ रुपये, तो साढ़े तीन सौ रुपये में आपको लगभग तीन तीन महीने का जो है वो ट्रीटमेंट मिल जाएगा और काफ़ी सस्ता होता है ये ट्रीटमेंट। तो डिपेंड करता है कि आप कौन सा मदर टिंचर पे जाएंगे, तो कुछ मदर टिंचर्स महंगे, बाकी सब जैसे आप मान लीजिए कि कैलेंडुला मदर टिंचर लेंगे या आर्निका मदर टिंचर लेंगे या रूटा मदर टिंचर लेंगे, तो ऑन एन एवरेज जो मदर टिंचर है वो वन ओंस में थर्टी एम एल में एक सौ बीस से लेकर एक सौ पचास रुपये तक की आती है। और अगर आप लूज़ में लेंगे, खुले में लेंगे, तो आपको सौ से लेकर एक सौ दस तक की आराम से पड़ेगी, हाइड्रोस्टिस जैसी मदर टिंचर को छोड़ के। तो कुछ मदर टिंचर्स को छोड़ के बाकी मदर टिंचर्स काफ़ी सस्ती हैं। अगर कोई जो है वो आपको महंगी दे रहा है तो वो उनका चार्ज होगा, लेकिन ये मैं बिल्कुल ऐसा बता रहा हूँ जिसमें डॉक्टर भी खुश रहता है और पेशेंट भी खुश रहता है। तो ऐसा चार्ज मैं आपसे बता रहा हूँ, मतलब इतने की आपको मार्केट पे मिल जाती है। अमूमन यही प्राइस है। अब कोई किसी डॉक्टर के पास आप जाते हैं और वही मेडिसिन 800 की वो 1600 या 2000 में प्रिस्क्राइब करते हैं, 2000 में आपको देते हैं, तो वो डॉक्टर के चार्ज होते हैं। वो कोई गलत बात नहीं है, डॉक्टर्स अपने हिसाब से प्रिस्क्रिप्शन चार्ज लगा सकते हैं, ये बिल्कुल इथिकल है, तो मैं इसमें कुछ नहीं बोलूँगा। आप मेरे क्लिनिक में आएंगे तो मेरा प्रिस्क्रिप्शन चार्ज हंड्रेड रुपीज़ है, या कभी-कभी नहीं भी, अगर दोबारा आते हैं तो बिल्कुल नहीं, एक बार बस प्रिस्क्रिप्शन चार्ज है हंड्रेड रुपीज़, बाकी मेडिसिन जितने की आती है उतने की हम देते हैं और बता दिए हैं कि कितने की देते हैं। तो मोस्टली जो खुले में लेते हैं, अगर आप डाइल्यूशन या मदर टिंचर लेते हैं मेरे यहाँ, मेरे क्लिनिक में, तो आपको फिफ-, हाफ ओन्स फिफ्टी रुपीज़ की और वन ओन्स हंड्रेड रुपीज़ की। बहुत काफ़ी कुछ पेशेंट्स जो हैं उन्हें मैं नाइन्टी रुपीज़ की भी दे देता हूँ। वन ओन्स मतलब thirty M L ninety rupees के। डाइल्यूशन और मदर टिंचर दोनों ही, और बायोकेमिक के भी यही रेट्स हैं, मतलब हाफ ओन्स फिफ्टी रुपीज़ और वन ओन्स हंड्रेड रुपीज़। अब कुछ लोग इससे भी सस्ता देते हैं और कुछ लोग इससे भी महंगा देते हैं, लेकिन मोस्टली यही प्राइस आपको मिलेगा। उसके साथ अगर आप ग्लोब्यूल्स में लेते हैं, मान लीजिए कि कुछ आपने ग्लोब्यूल्स में लिया, जैसे नक्स वोमिका थर्टी आपने वन ओन्स ग्लोब्यूल्स में लिया, तो अमूमन मैंने ऐसा देखा है कि बीस रुपये पंद्रह रुपये वन ओन्स ग्लोब्यूल्स के चार्ज होते हैं थर्टी पोटेंसी के, और लगभग twenty five rupees hundred two hundred potency potency में लेते हैं। जैसे आर्निका टू हंड्रेड लिया तो आप twenty five rupees one ounce globules के, और अ, अगर आपने वन एम में लिया तो लगभग तीस रुपये वन वन ओन्स ग्लोब्यूल्स के, और टू में आप डबल कर दीजिए, टू ओन्स में वो डबल कर दीजिए, तो लगभग यही प्राइस होते हैं। हालांकि हमारे यहाँ डाइल्यूशन का कोई वो नहीं है कि वन एम में ले लीजिए, थर्टी में ले लीजिए या टू हंड्रेड में ले लीजिए, हम एक ही प्राइस में देते हैं, कोई कन्फ्यूज़न नहीं हो, पेशेंट को बार बार ये ना लगे कि अगली बार सस्ती दे दिए थे, पिछले बार <laughs> महंगी दे दिए थे, तो बिल्कुल बराबर रखते हैं। तो उससे क्या है कि एवरेज प्राइस निकल आती है। तो काफ़ी बार मैंने लोग मोस्टली यही करते हैं कि वन एम थर्टी और टू हंड्रेड के अलग अलग प्राइस होते हैं, लेकिन मेरे यहाँ अगर आप खुले में लेंगे तो तीनों की एक ही प्राइस है। चाहे आप ग्लोब्यूल्स में ले लीजिए, वन ऑन ग्लोब्यूल्स जो है वन ओन्स में ग्लोब्यूल्स आपको ट्वेंटी रुपीज़ की मिलेगी और टू ओन्स में फोर्टी रुपीज़ की मिलेगी। तो ये बहुत ही सस्ती हो जाती है अगर आप ग्लोब्यूल्स में लेते हैं। मान लीजिए वही प्रिस्क्रिप्शन आपने आर्निका, रूटा और कोनियम मैकुलेटम स्पॉन्डिलाइटिस के लिए मेडिसिन ली और ग्लोब्यूल्स में लिए, तो वन ओन्स में लिए बीस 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 साठ रुपये में मेडिसिन जो है वो लगभग आप पंद्रह से बीस दिन यूज़ कर सकते हैं। दिन में दो बार छः छः गोली आपको चूसना होता है। लेकिन मैं मोस्टली यही प्रेफर करता हूँ कि आप डाइल्यूशन में लें। अगर आपको पेन ज़्यादा है, आपकी प्रॉब्लम ज़्यादा है और बहुत एक्यूट है तो डाइल्यूशन में यूज़ करें। क्रॉनिक में है तो आप चाहे ग्लोब्यूल्स में यूज़ करें चाहे डाइल्यूशन में यूज़ करें, बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो अगर एक्यूट केसेस हैं तो डाइल्यूशन में ज़्यादा थोड़ा फ़र्क पड़ जाता है, जल्दी असर होता है, पेशेंट जल्दी ठीक होता है। लेकिन क्रॉनिक केस है, जैसे किसी को अस्थमा है तो वो थोड़ा धीरे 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 ही ठीक होंगे और उसके लिए आप ग्लोब्यूल्स में भी पेशेंट को मेडिसिन दे सकते हैं, काफ़ी सस्ती पड़ जाती है। तो अमूमन जो है वो मान लीजिए कि अगर आप इंडियन मेडिसिन यूज़ करते हैं तो डाइल्यूशन थर्टी डाइल्यूशन के रेट अलग अलग होते हैं। तीस पोटेंसी के डाइल्यूशन के रेट अलग होंगे और फिर उसके साथ टू हंड्रेड पोटेंसी के डाइल्यूशन के रेट अलग होंगे, वन एम के अलग होंगे, टेन एम सी एम उन सब के अलग होंगे। लेकिन मैंने ऐसा देखा है थर्टी एम एल की बेस बात करते हैं क्योंकि आप लोग थर्टी एम एल में यूज़ करते हैं, हंड्रेड एम एल तक नहीं जाते। थर्टी एम एल में आप थर्टी पोटेंसी की डाइल्यूशन यूज़ करते हैं तो आपको लगभग हंड्रेड रुपीज़ की पड़ती है। टू हंड्रेड पोटेंसी की डाइल्यूशन यूज़ करते हैं तो लगभग आपको 120, 125 एवरेज प्राइस इतनी पड़ जाती है इंडियन। और अगर आप वन एम की यूज़ करते हैं तो 150 से लेकर 180 तक एवरेज प्राइस इतनी पड़ जाती है। तो ये हो गया डाइल्यूशन। मदर टिंचर के रेट अलग अलग हैं और अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। Mother tincture A B C D E F G H, तो उस हिसाब से मदर टिंचर्स के रेट होते हैं। तो मदर टिंचर्स के रेट वेराई भी कर जाते हैं और बढ़ भी जाते हैं, लेकिन ऑन एन एवरेज अगर आप थर्टी एम एल में की मदर टिंचर लेंगे, सबका एवरेज मिला दिया जाए, सभी तरह के हाई रेट और लो रेट मदर टिंचर्स को अगर आप एवरेज कर दें तो ऑन एन एवरेज थर्टी एम एल के मदर टिंचर्स आपको लगभग 140 से लेकर 150 160 रुपए के ऑन एन एवरेज प्राइस पड़ेगी। किसी का 110, किसी का 200, किसी का 250, तो ऑन एन एवरेज 140 से लेकर 180 तक ये एवरेज मान के चलिए। इतने में ही आपके सबके मदर टिंचर्स आ जाएंगे। कुछ मदर टिंचर्स जैसे कि हाइड्रोस्टिस हो गई, क्रियोजोट हो गई, ये सब काफ़ी महंगी आती हैं, कैंथेरिस काफ़ी महंगी मदर टिंचर्स आती हैं। और कुछ मदर टिंचर्स बहुत सस्ती हैं जैसे कि कैलेंडुला, आर्निका, रूटा, रक्सटॉक्स। तो जो अमूमन यूज़ होती हैं मदर टिंचर्स वो बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है, कुछ ही महंगी है। तो और साथ में जो पेटेंट मेडिसिन है, पेटेंट मेडिसिन तो फिर आप कंपनी के ऊपर आ जाता है, वो तो हर दिन रेट ऊपर नीचे चेंज होते रहते हैं। तो पेटेंट मेडिसिन की हम बात नहीं करते और बायोकेमिक की अब बात कर लेते हैं। तो बायोकेमिक जो है वो आपको <clears throat> अगर आप 15 ग्राम में लेंगे, बायोकेमिक कॉम्बिनेशन है या बायोकेमिक टैबलेट्स <clears throat> दोनों ही लगभग <clears throat> अगर आप इंडियन में लेंगे तो आपको अप्रॉक्स 110 120 तक की आराम से मिलेगी, 100 तक की भी आपको आराम से मिलेगी 15 ग्राम में। और 450 ग्राम की अगर बायोकेमिक, हालांकि वो तो डॉक्टर से ही लेते हैं ज़्यादातर, तो वो आपको अप्रॉक्स एमआरपी की बात कर रहा हूँ, डिस्काउंट विद डिस्काउंट की बात नहीं कर रहा हूँ, डॉक्टर्स को जो डिस्काउंट मिलता है, तो एमआरपी लगभग अप्रॉक्स 500 प्लस एमआरपी रहती है, आजकल 600 प्लस भी एमआरपी आने लगी है। तो ये रहते हैं बायोकेमिक साल्ट्स के रेट। अब जर्मन में चलते हैं तो जर्मन का तो सिस्टम अलग है, वो वहाँ तो डॉलर जैसे जैसे रुपीज़ घटेगा उसका वैल्यू घटेगी, वैसे वैसे उसके प्राइस जो है वो जर्मनी के बढ़ जाते हैं, क्योंकि एक्सचेंज डॉलर पे होता है। तो वहाँ आपको बहुत सारे टैक्सेस भी देने पड़ते हैं और बहुत सारे चीज़ें हैं, और इसके कारण उस मेडिसिन की प्राइस भी थोड़ी ज़्यादा आपको देनी पड़ती है, हालांकि उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। तो जर्मनी में जो है आप डॉक्टर रेकवेग की ले लें या एडल की ले लें, लगभग एक जैसी प्राइस है। और डाइल्यूशन हालांकि थर्टी एम एल डाइल्यूशन अप्रॉक्स एक सौ तीस, थर्टी एम एल तो आता नहीं है, ग्यारह M L dilution thirty potency में आपको अप्रॉक्स एक सौ तीस, एक सौ चालीस या एक सौ पचास रुपये की पड़ेगी। और टू हंड्रेड पोटेंसी की डाइल्यूशन अप्रॉक्स आपको एक सौ पचास से लेकर एक सौ साठ, एक सौ सत्तर तक ही पड़ेगी। और वन एम में मैंने देखा है कि एक सौ सत्तर से ऊपर दो सौ तक ये पड़ती है, और डिपेंड करता है, मैंने प्राइस बहुत वेराई करते हुए देखी है एम आर पी, कभी थोड़ी पुरानी आ जाती है, कभी थोड़ी नहीं आ जाती है, तो थोड़ा सा प्राइस वेरी हो सकता है। और वीडियो आप मेरा अगर तीन साल बाद देखेंगे तो ये प्राइस काफ़ी वेरी हो सकता है। तो ये वीडियो अभी के लिए रखिएगा, मतलब 2021 2022 के लिए रखिएगा, 2023 में मत जाइएगा, क्योंकि 2023 में अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो प्राइस थोड़ी सी बढ़ सकती है और हो सकता है कि घट जाए, भगवान करे अगर घट जाए तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन का आंसर आपको ठीक ठाक तरीके से मिल गया हो। हालांकि ये क्वेश्चन बहुत बड़ा है, आंसर अगर आप सीधा एक ये मेडिसिन ये रुपए इतने रुपए की इतने रुपए की, वो सुनने में अच्छा लगता है, लेकिन मैंने आपको प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से समझाने की कोशिश की है कि आप कभी जाएं तो आप समझ पाएँ कि homeopathic medicine कितनी महंगी है, कितनी सस्ती। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.